तेवारों पर लागडाउन का उलंगन करने पर प्रसासन सकत हुआ है। बीती रात खजराना में ताजियों का जुलुस निकालने पर मचे बवाल को लेकर भाज़ पर प्रवक्ता। उमेश शर्मा ने कॉंग्रेस नेता और पार्षद उस्मान पटिल पर निशाना साधा। प्रसासन को इस प्रकार की नादानी का परिचय वहाँ पर दिया था। और मुझे लगता है कि एक बार वापस कोविट के मुहाने पर खजराना को ले जाकर खड़े करने की पाप जो उस्मान पटेल जी ने करा है। भारती जनता परटी ने इस परती की आपती लगाई और ये आपती सियासती नहीं थी। इस आपती का कारण राजनितिक नहीं था। भारती जनता परटी नागरिकों की जान की सुरक्षा को लेकर चिंति थी। और शुरुआती दौर में भी खजराना में कोरोना से पीडित बहुत सारे मरीज पाए गए थे। और वापस इस प्रकार के आयोजनों के द्वारा मुझे लग रहा है कि इस महामारी के खजराना म पैर पसारने की आशंका बहुत जादा है। इसलिए हमने तत्काला पत्ती करी थी और इंदार शहर की पुरुव महापार और भारती जनता परटी की विधायक आदरनी मालेनी लक्षमन सिंग जी गौड ने भी इस बात को लेकर माननी मुख्यमंत्री जी को घटना की जानका पैर दी है और उन्होंने कहा है कि बार बार एक वरग विशेष के द्वारा इस परकार के पुञरा वरत्ती करी जाती है। मेडिकल इस्टाप को माराजाताएं ऄठी तूका जाता यह असयोग किया जाता है इस परकार के ताजिया निकालने वाली घटना से एक बार यह प्रशाशन ने तेरा व्यक्तियों के विरुद्धा नामजद फाई आर दर्ज की है और संभावता उसमें से जो कुछ प्रमुग तत्व है उनके विरुद्ध रासुका की कारेवाई भी की जा सकती है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूले